एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अधिक कसने से बीना का तार टूट जाता है। कुछ वैसा ही हो रहा है। ताइवान, भारत और अमेरिका के अफसर ने क्यों की है खास मीटिंग, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ रूस के ही तरफ से नहीं बल्कि यूक्रेन के तरफ से भी लड़ रहे हैं नेपाली सैनिक। आखिर ये सब कुछ क्या चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, जानेंगे। जानने को है बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने ये कहा है कि 200 से अधिक नेपाली जवान रूस की सेना में काम कर रहे हैं। ये सभी सैनिक यूक्रेन के खिलाफ जंग का हिस्सा हैं। वैसे आपको बता दें, नेपाल ने रूस से मुआवजा मांगा है, पैसे मांगे हैं, क्योंकि बहुत सारे नेपाल के नागरिक रूसी सेना की तरफ से लड़ रहे हैं। पर आपको बता दें, इतना ही नहीं है, कुछ नेपाली सैनिक यूक्रेनी सेना में भी सेवारत हैं। नेपाल सरकार ने हाल ही में पुष्टि की है कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध में रूसी सेना के लिए लड़ने वाले छह नेपाली नागरिकों की मौत हो गई है। दहल ने सोमवार को काठमांडू में अपनी पार्टी सीपीएन के दफ्तर में कहा कि सरकार को जानकारी मिली है कि 200 से ज्यादा नेपाली फिलहाल रूसी सेना में सेवारत हो सकते हैं, इनकी संख्या कुछ ज्यादा भी हो सकती है। उन्होंने कहा कि सरकार रूसी सेना में सेवारत नेपाली नागरिकों की सही संख्या का पता लगाने के लिए जांच कर रही है। उन्होंने कहा, हमें ये भी पता चला है कि कुछ नेपाली सैनिक यूक्रेनी सेना में भी सेवारत। हालांकि नेपाल सरकार पहले ही साफ कर चुकी है कि नेपालियों को रूसी सेना में भेजने की उनकी कोई नीति नहीं रही है और विदेशी रोजगार की तलाश में लोग दूसरे देशों की सेनाओं में शामिल होने गए हैं। आपको बता दें, नेपाल का कानून अपने नागरिकों को नेपाल के अलावा सिर्फ दो अन्य देशों की सेना में भर्ती होने की इजाजत देता है, एक तो भारत और दूसरा यूके। रूस यूक्रेन युद्ध लगभग दो सालों से चल रहा है। ऐसे में रूस के पास योग्य सैनिकों की घोर कमी हो चुकी है। इस बीच पुतिन सरकार ने विदेशी नागरिकों को ऑफर दिया है कि अगर एक साल तक कोई रूसी सेना में अपना योगदान देगा तो रूस की नागरिकता मिल जाएगी। इसके अलावा उन्हें हर महीने मोटी रकम भी मिल रही है। रूसी सरकार की इस कोशिशों के कारण अब तक 200 से अधिक नेपाली रूस की सेना का हिस्सा बन चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नेपाल में भारी बेरोजगारी के कारण युवाओं को दूसरे देशों की सेना में जाना पड़ता है। एक रिपोर्ट ये कहती है कि नेपाल में हर साल करीब पाँच लाख युवा तैयार होते हैं, जिनमें से एक लाख लोगों को ही नौकरी मिल पाती है। ऐसे में बाकी युवा रोजगार की तलाश में इधर-उधर जाते रहते हैं। पर नेपाल और रूस का ये मुद्दा हाल के दिनों में बहुत ही ज्यादा उछल रहा है। फिलहाल तो रूस की तरफ से ऐसा कोई नियम नहीं है कि मुआवजा देने का या हर्जाना देने का, पर ये खबर अब धीरे-धीरे नेपाल के लिए संकट बन रही है। आपको बता दें, नेपाल ने एक चीज और किया, अब रूस से ये कहा कि आप हमारे लोगों को हायर मत कीजिए। पर इसके बाद क्या चीजें रुकने वाली है? रूस अपनी सेना के संख्या में बढ़ोतरी कर रहा है। ऐसे में लगता नहीं है कि रूस इन बातों को सुनेगा। वैसे आपको बता दें, द वीक की ये खबर देख सकते हैं जिसमें नेपाली पीएम ने इस बात को माना कि यहाँ पर दोनों ही तरफ सेनाएं जा रही हैं। तो वहीं नेपाल ने भी एक्शन लेना शुरू कर दिया और बहुत सारे ऐसे एजेंसियों को पकड़ा है जो कि नेपाली लोगों को तस्करी के जरिए भेजते हैं यहाँ रूस जैसे देशों में, और वहाँ पर ये नौकरी की तलाश में सेना में शामिल हो रहे हैं। खैर, कई सारी ऐसी नीतियां हैं जिन नीतियों की वजह से ये हालात इस वक्त पैदा हो गए हैं नेपाल के अंदर। पर इन सब के बीच में एक और बड़ी खबर आ रही है और ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है ताइवान से। वैसे आपको बता दें, ताइवान और भारत का नाम जब एक साथ आता है तो अक्सर लोग चौंक जाते हैं। क्यों चौंक जाते हैं? क्योंकि भारत की नीति कभी ऐसी रही नहीं थी और ये बात सच भी है। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक कटिंग देख सकते हैं। जब 2016 में साई वेन बनी ताइवान की राष्ट्रपति, तब उस समय भारत में प्राइम मिनिस्टर थे नरेंद्र मोदी। ताइवान की तरफ से न्योता आया, पर भारत ने उस न्योते में जो शपथ ग्रहण समारोह था उसमें किसी को नहीं भेजा। चार साल बाद साई वोन फिर से जीतती है और जीतने के बाद फिर ये न्योता भेजती हैं। तब भारत की तरफ से दो लोग जो भारतीय अधिकारी थे, ये वर्चुअल तौर पर, चूंकि उस समय महामारी चल रही थी, तो ये वर्चुअल तौर पर यहाँ पर शामिल हुए थे। उसके बाद का समय क्या हो रहा है, ठीक उसके चार साल बाद बहुत सारी चीजें बदलती हुई नजर आ रही हैं। ताइवान और भारत के बीच में जो व्यापार 2001 में मात्र एक बिलियन का हुआ करता था, वो व्यापार सात बिलियन डॉलर का हो गया। ताइवान बेस्ड जो फॉक्सकॉन कंपनी थी उसने भारत में इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया और भारत में एक दशमलव छह बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर दिया। इसके अलावे ताइवान की सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी टीएसएमसी, इसने भी भारत के अंदर प्लांट लगाने की बात करनी शुरू कर दी। रहा सहा खबर ये भी आया कि ताइवान और भारत के बीच में एक लाख लोग भारत के इंडियन वर्कर्स ताइवान जाएंगे। हालांकि इसके बाद कुछ बवाल मचने लगा और ताइवान ने आरोप लगाया कि इस तरीके के कमेंट चाइना के द्वारा पास किए जा रहे हैं भारतीय वर्कर को लेकर। पर अभी फिलहाल के लिए ताइवान ने कहा कि नहीं, ये न्यूज अभी सही नहीं है, अभी हम लोग बात ही कर रहे हैं एक लाख वर्कर के आने की, अभी कोई पूरा फाइनल डिसीजन नहीं हुआ है। और इन सब के बीच में रिश्ते बढ़ते हुए दिख रहे हैं। आपको बता दें, निकी एशिया की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं, इस वक्त चाइना का शेयर मार्केट डाउन है, लेकिन दो देशों का शेयर मार्केट पे चल रहा है, एक भारत का अप पे चल रहा है, दूसरा ताइवान का चल रहा है। दोनों देशों में खास बात क्या है? पहली बात ये तो भारत का तो दो फैक्टर है, एक डोमेस्टिक फैक्टर भी है और एक इंटरनेशनल फैक्टर भी है। पर ताइवान के साथ क्या केस है? ताइवान के साथ है इन्वेस्टमेंट, जो अमेरिका का और भी कई देशों का इन्वेस्टमेंट हो रहा है, ये ताइवान की इकोनॉमी को बचा कर रखे हुए है। आपको बता दें, इनफैक्ट इसे बढ़ा ही रहा है। पर इन सब के बीच में ना एक खबर आई है और ये खबर चाइना को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, साइबर सुरक्षा को लेकर ताइवान, भारत और अमेरिका की बैठक हो रही है और इसमें बड़े अधिकारी कहां पर बैठक कर रहे हैं? ये बैठक कर रहे हैं नई दिल्ली में। चाइना के लिए टेंशन वाली बात क्या है इसमें? तो आपको बता दें, चाइना के लिए टेंशन वाली बात यह है कि दोनों ही देश या ये कहे तीनों ही देश तैयारी किसके खिलाफ कर रहे हैं? चाइना के खिलाफ कर रहे हैं। मिंट की एक खबर देखिए, एक अमेरिका के फॉर्मर अधिकारी थे, उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था जब ताइवान पर हमला कर देना तो भारत को चाहिए कि भारत मलक्का स्ट्रेट को बंद कर, जिससे चाइना के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएगी। इन्होंने ये सजेस्ट किया था कि भारत को और ताइवान को मिलकर चलना चाहिए। स्क्रीन पर एक और आर्टिकल देखिए, ताइवान भारत की मदद कर रहा है उनचालीस मंडारिन लैंग्वेज के सेंटर को चलाने के लिए और 40 टीचर को भारत में रखने के लिए। अब आपका मन में ख्याल आएगा मंडारिन सीखने से भारत को कौन सा फायदा हो जाएगा? तो फायदा है, आपको चाइना से अगर लड़ना है तो चाइना की भाषा भी आपको समझ में आनी चाहिए कि क्या बात हो रही है, क्या बात नहीं हो रही है। दूसरा, तो ताइवान के बीच में अगर व्यापार बढ़ रहा है, ऐसे में दोनों देशों के भाषा को भी एक दूसरे को समझना बेहद जरूरी है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।